पन्ना लाल जी आजकल कहाँ काम करते हैं? यहीं हैं या कहीं बाहर गए हुए हैं? ये अजीब सा सवाल सुनकर माया घबरा गई। वो बिटर बिटर उसका मुंह ताकने लगी। यही बात पूछने के लिए तो उसने उसे बिठाया था। फिर उसने सोचा किसी और के बुलावे में ये सवाल किया है या अपनी नेकी छुपाने के लिए। वो बोली, जी यही बात तो मैं आपसे पूछने जा रही थी। मुझसे? अतर सिंह ने आश्चर्य से उसका मुंह देखकर कहा, मुझे तो मालूम नहीं। जी आपने तो उनको बम्बई भेजा है। मैं आपके पास जाने की सोचती रही, पता कराऊं, परंतु बेटी की शादी के कारण घर से निकल ही नहीं सकी। जी सच बात है, मुंह पर प्रशंसा अच्छी नहीं होती। हमारा तो रोम रोम आपको दुआएं देता रहता है। हमारे लिए तो आप नरसिंह अवतार बनकर खंबा फाड़ कर आए हैं जी। भला इतना बड़ा उदार मन किसका होगा? परमात्मा आपको सलामत रखे। माया की बातों को अतर सिंह इस तरह सुन रहा था जैसे वो किसी ऐसी भाषा में बात कर रही हो जिसका एक भी अक्षर उसकी समझ में ना आ रहा हो। माया के चुप हो जाने के बाद भी काफ़ी देर तक उसके मुंह से कोई जवाब नहीं निकला। अंततः उसने पूछा, बहन जी किसकी बात कर रही हैं आप? शायद आपको पहचानने में गलती हो गई, आपने पहचाना नहीं मुझे। गले में आंचल डालकर माया और विनम्रता से बोली, जी आपको नहीं पहचानूंगी जिनका छः बरस से नमक खा रहे हैं। एक वे हैं जो कुछ ना करके भी बढ़ा चढ़ाकर बताते हैं, और एक आप हैं कि इतना करके भी छुपा जाते हैं। एक धरती आप जैसों के सहारे तो खड़ी है। परंतु बहन जी मैंने आपके लिए कुछ नहीं किया, ना ही कुछ दिया। आपके पति को तो मेरी नौकरी छोड़े शायद पाँच छः महीने हो गए। माया चक्कर में पड़ गई। अभी भी वो सोच रही थी कि अतर सिंह अपनी स्वाभाविक दरियादिली और विनम्रता के कारण ऐसी बातें कर रहा है। जी वो कब तक आएंगे? छः महीने हो गए, लड़की की शादी पर भी नहीं आ सके। लिखा था सरदार साहब जब इजाज़त देंगे तब आऊँगा। अभी काम का जोर है। खैर जहाँ रहे कुशल रहे, आपके रहते हमें किस बात की चिंता। तनख्वाह के रुपए महीने महीने घर आ जाते हैं, हमें और क्या चाहिए। परंतु देखिए ना, बच्चे छोटे छोटे हैं, एक अब भी एक रात भी अलग नहीं रहे थे। छः महीने हो गए तरसते हुए। आप मेरी खातिर ही एक हफ्ते की छुट्टी दे दीजिए, बच्चों से मिल जाएंगे। अतर सिंह ज्यों ज्यों इस गुत्थी को सुलझाने की कोशिश करता, त्यों त्यों ये और उलझती जाती थी। वो आश्चर्य से जल्दी से बोला, बहन जी मुझे आपकी कोई बात समझ नहीं आई। किसने उसे बम्बई भेजा है और किसने आपकी लड़की की शादी के लिए रुपए दिए थे? बम्बई में मेरी ना कोई दुकान है ना कोई एजेंसी। तभी तो मैं कह रहा हूँ आपको गलत फहमी हुई है। आपका पति आजकल कहीं और जगह काम कर रहा होगा। मेरी नौकरी छोड़े तो उसे काफ़ी दिन हो गए। और वो जल्दी से उठकर जाने के लिए तैयार हो गया।
माया की आंखें फटी की फटी रह गईं। वो हैरानी से उसकी बातें सुन रही थी। बार बार सरदार जी की बात का विरोध करना भी वो ढिठाई समझती थी और अतर सिंह की बातों में आश्चर्य और झुंझलाहट देखकर वो ये भी नहीं समझ सकती थी कि वो झूठ कह रहा है। उसका सर एकदम चकरा गया। फिर भी आखिर किसी परिणाम पर तो पहुंचना ही चाहिए, ये सोचकर वो बोली, जी वो केदार आपके पास ही काम करता है ना? हाँ मेरे पास। जी आपने उसे एजेंसी के काम से हटाकर यहाँ की दुकान पर नहीं रखा था? जब तक वो बम्बई से नहीं आ जाते तब तक केदार उनकी जगह काम नहीं करेगा, आपने तो कहा था। केदार को बेशक मैंने पन्ना लाल की जगह रखा था, परंतु पन्ना लाल को उसी दिन नौकरी से हटा दिया था जिस दिन केदार को रखा था। वो स्वयं केदार को चार्ज दे के अपना हिसाब किताब करके गया था। उसके बाद जी मुझे नहीं कुछ पता पन्ना लाल कहाँ है कहाँ नहीं। यदि मुझे पता होता तो मैं आपसे आता पूछने। आपको उनके बारे में कुछ भी नहीं मालूम? माया ने पथराई आंखें उसके चेहरे पर गड़ाए इस वाक्य को इस तरह कहा जैसे बेहोशी में बोल रही हो, और उसने चाहा कि छत से केदार को बुलाकर सारा मामला उसके सामने दोहराए, परंतु केदार की दी हुई सौगंध ने उसे ऐसा नहीं करने दिया। परंतु बहन जी, माया को अत्यंत आश्चर्य में डूबे हुए देखकर और उसके चेहरे पर हवाइयाँ उड़ते देखकर अतर सिंह ने पूछा, आपसे किसने कहा था पन्नालाल को मैंने भेज रखा है? जी जी वो केदार ने। केदार ने? जरा सा सोचने के बाद अतर सिंह ने पूछा, और बहन जी जो कह रही हैं कि हर महीने तनख्वाह के रुपए आपको मिलते हैं, क्या वो मनी ऑर्डर से आते हैं? जी वो केदार लाकर देता है, कहते हैं सरदार जी ने अपने हाथों से देते हैं ये। हम बड़े आश्चर्य की बात है, मैंने तो उसे कभी एक पैसा नहीं दिया, साथ ही देने का सवाल भी नहीं उठता, क्योंकि पन्नालाल तो मेरे पास काम ही नहीं करता। अतर सिंह काफ़ी देर तक सोचता रहा। हाँ तो बहन जी आपने कभी कहा था कि मैंने आपकी लड़की की शादी के लिए कुछ दिया था? जी हाँ, वो आठ सौ रुपये पिछले महीने केदार ने आपसे लाकर मुझे दिए थे, वो रुपये आपने नहीं दिए थे हैं? नहीं, मुझे तो पता नहीं आपकी बेटी की शादी कब हुई। जी ये तो शादी तो ईश्वर की कृपा से हो चुकी, परसों डोली विदा हुई है। अच्छा तो पन्ना लाल का आपको कभी कोई खत भी आया था? अच्छा आता तो है उसका खत, दिखाइए तो उसका खत। जी बाकी खत तो सभी केदार के पास होते हैं, वो मुझे सुनाकर अपने पास ही रख लेता था, परंतु अंतिम खत डाकिया उस दिन छोटे लड़के को दे गया था। केदार उस दिन घर पर नहीं था ना।
माया ने उठकर इधर उधर देखा तो एक कोने में उसे खत मिल गया जो उसने लाकर अतर सिंह के हाथ में दे दिया। पोस्ट कार्ड की लिखावट पर नज़र पड़ते ही अतर सिंह के मुंह से निकला, ये तो साफ केदार के हाथ का लिखा हुआ है, मैं दोनों के दस्तखत अच्छी तरह पहचानता हूँ। फिर उसने डाक खाने की मोहर को ध्यान से देखते हुए कहा, मोहर मिटाने की बेशक काफ़ी कोशिश की गई है, परंतु साफ लगता है ये मोटर तो ये मोहर तो रावलपिंडी के डाकघर की है, अब पता केदार के मार्फत है। अतर सिंह एक बार फिर गहरी सोच में डूब गया। उसने एकदम सर उठाकर पूछा, अच्छा केदार ने आज भी आपको कोई रकम लाकर दी थी? माया कांप कर रह गई। उसके मुंह से हाँ निकल ही रहा था कि भगवान की कृपा से उसके मुंह से नहीं निकल गया। उसे समझने में देर नहीं लगी कि बेशक ये रुपया केदार दुकान से लाया है और बता देने पर बेचारे केदार पर पता नहीं क्या आफत आ जाए। अतर सिंह के लिए अब वहाँ एक मिनट भी रुकना मुश्किल हो गया था। माया अभी और भी कई बातें पूछना चाहती थी, परंतु वो झटपट उठकर चलता बना। उसके जाने के बाद माया उड़ती हुई सी छत पर चढ़ी, परंतु केदार का कोई पता नहीं था। केदार बैंक जाकर जब काफ़ी देर तक नहीं लौटा और ज्यों-ज्यों वक्त बीतता गया, अतर सिंह की हैरानी चिंता में बदलती जा रही थी। तो भी केदार जैसे नेक आदमी की नीयत पर शक करने को उसका दिल नहीं मानता था। आखिर जब चार के बाद पाँच बज गए और केदार ने फिर भी शक्ल न दिखाई तो अतर सिंह की घबराहट और बढ़ गई। बेशक पेट दर्द की तकलीफ से वो काफ़ी परेशान था, तो भी उसे तांगा करके बैंक तक जाना ही पड़ा। वहाँ जाकर जब उसे पता लगा कि किसी ने कोई रकम जमा नहीं करवाई तो उसके पाँव तले से ज़मीन खिसकने लगी। केदार सोलह सौ रुपये लेकर चलता बना। फिर ये सोचकर कि शायद वो आ गया हो, वो उसी तांगे से घर पर लौट आया। दुकान के दरवाजे उसी तरह बंद थे। उसका दिल धड़कने लगा। वो थाने की ओर जाने के लिए सोच ही रहा था कि ऊपर से छोटी लड़की ने आवाज़ दी। ऊपर जाकर उसे पता लगा कि कोई लड़का एक खत और चाबियों का गुच्छा दे गया है। अतर सिंह ने जल्दी जल्दी खत पढ़ना शुरू किया। लिखा था, मेरे अंदाता, मेरे वापस ना आने पर आप घबरा रहे होंगे, परंतु घबराने वाली कोई बात नहीं है। परिस्थितियाँ कुछ ऐसी हो गई थी कि मैं आ ना सका। मेरे आका, मैं कृतघ्न नहीं हूँ, आपके उपकारों को इस जन्म में भूल सकूँ। जिस तरह आपने मुझे दर दर की ठोकरें खाने वाले को न केवल रोजगार दिया, बल्कि मेरी ज़ात पर इतना भरोसा किया कि अपना सारा कारोबार मेरे हवाले कर दिया, ये भूलने वाली बात नहीं। मैं कौन सा मुंह लेकर आपके पास आऊँ और किस मुंह से कहूँ कि मैंने आपके सोलह सौ रुपये बैंक में जमा करवाने की बजाय कहीं और खर्च कर दिए हैं। कहाँ खर्च किए हैं और क्यों, इसका जवाब मैं फ़िलहाल नहीं दे सकता, परंतु इतना ज़रूर कहूँगा कि ये काम करके मैं किसी पाप या बदनीयत का भागी नहीं बना। मुझे एक ऐसी हस्ती के लिए रकम खर्च करनी पड़ी है जिसकी इज्जत आबरू सख्त खतरे में थी।
अतः आप यदि मेरे इस गुनाह के बदले कोई कानूनी कार्रवाई करना चाहेंगे तो मैं बिना किसी हील हुज्जत के अदालत में पेश होकर अपने जुर्म का इकबाल करूँगा और इसके बदले मुझे जो सज़ा मिलेगी अपना अखलाकी फ़र्ज़ समझकर उसे खुशी खुशी भुगत लूँगा। परंतु यदि आप थोड़ी सी दरिया दिली दिखा सकें, मेरे खिलाफ़ कोई कार्रवाई ना करें, तो उस स्थिति में मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ कि आपकी रकम की पाई पाई चुका दूँगा। मुझे मालूम है कि मैं मेहनती आदमी हूँ और इतनी रकम को आसानी से बहुत जल्दी चुका दूँगा। मुझे अफसोस है कि जब तक आपकी सारी रकम लौटा नहीं देता मैं आपके सामने नहीं आ सकता। आशा करता हूँ कि फ़िलहाल मेरी जगह किसी और आदमी का आप प्रबंध कर लेंगे। आपकी रकम चुका देने के बाद यदि मैं ज़िंदा रहा और आपने मेरा कसूर माफ़ कर दिया तो मैं आपकी छत्र छाया में आ जाऊँगा। परंतु अभी मेरा किसी भी हालत में यहाँ रहना मुश्किल जान पड़ता है। मैं केवल इस रकम के कारण ही शहर छोड़कर नहीं जा रहा। इसकी एक और वजह और भी है जिसकी वजह से मैं यहाँ नहीं रह सकता। क्या मैं उम्मीद रखूँ क्या मेरे जज्बात को उन्हीं अर्थों में समझने की कोशिश करेंगे जिन अर्थों में मैं प्रस्तुत कर रहा हूँ? यदि ऐसा हुआ तो मैं बदकिस्मत होते हुए भी अपने को भाग्यशाली समझूंगा। सदा के लिए आपका खादिम केदार। खत पढ़ने के बाद अतर सिंह काफ़ी देर तक गहरी सोच के चक्रव्यूह में उलझा रहा। अंततः उसने तांगे वाले को, जो नीचे बाजार में खड़ा उसकी प्रतीक्षा कर रहा था, आवाज़ देकर कहा, भाई थाने जाने का विचार नहीं। और किराए के पैसे उसने अपने बेटे के हाथ भिजवा दिए। इसके बाद उसने नीचे जाकर दुकान खोली, फिर गले का ढक्कन खोला। गले में उन सोलह सौ रुपये के अतिरिक्त और भी बहुत सारी रकम और गहने पड़े थे। वो सब ज्यों के त्यों मौजूद थे, एक पैसा भी इधर से उधर नहीं हुआ था। खत पढ़कर उसके दिल पर ऐसा प्रभाव पड़ा कि उसकी बहुत सी चिंता जाती रही। अब यदि कोई चिंता थी तो यही थी कि किसी तरह वो केदार को रोके। <clears throat> खत के अक्षर अक्षर पर उसे पूर्ण विश्वास हो चुका था, क्योंकि इन छः महीनों में केदार के स्वभाव और चाल चलन से वो अच्छी तरह परिचित हो गया था। वो ये भी जानता था कि केदार जैसे ऐब रहित और मेहनती कारिंदे के लिए ये रकम चुकाना कोई मुश्किल नहीं, परंतु केदार ने जिस तरह उसके कारोबार को बढ़ाया था और जिस तरह घड़ी साजी का काम संभाल कर उसकी आय में वृद्धि की थी, इस सूरत में केदार का चला जाना अतर सिंह के लिए असहनीय चोट थी। वो ये भी जानता था कि केदार जैसा व्यक्ति किसी को भाग्य से ही मिल सकता है और ऐसे व्यक्ति का मिलकर खो जाना बदकिस्मती का लक्षण है। अतर सिंह ने दिल से फैसला किया कि जिस तरह भी हो सके केदार को ढूंढकर उसे जाने से रोका जाए और उसकी तसल्ली करवाई जाए कि इस रकम का खर्च हो जाना उसके लिए ज़रा भी दुखद नहीं।
उसे वो गली मालूम थी जहाँ केदार रहता था। अतर सिंह ने फिर दुकान बंद कर दी और धीरे धीरे भाबड़ों की गली की ओर चल दिया। गली में जाकर उसे केदार के बारे में जो कुछ पता चला और वो उसके बारे में जो विचारधारा लेकर लौटा, इसका वर्णन हम उपरोक्त कांड में पढ़ चुके हैं। गली से निकलकर वो और भी कई जगह पर घूमा, रेलवे स्टेशन भी सारा छान मारा, परंतु केदार उसे कहीं नहीं मिला। सारी रात माया को नींद नहीं आई। वो सुबह तक इस उलझन को सुलझाने के लिए छटपटाती रही। उसकी दशा इस वक्त उस राही जैसी थी जो जंगल में किसी शेर की गिरफ्त में आ गया हो, परंतु अचानक ही किसी शुभ चिंतक हाथ ने उसे शेर से बचने के लिए नदी की लहरों में फेंक दिया हो। वो रात को कई बार उठकर केदार के घर की तरफ गई, परंतु दरवाजे पर ताला लगा देखकर लौटती रही। सोए सोए कभी तो उसे गुस्सा आता और वो दांत पीस कर उठ बैठती। वो सोचती, उसने अब तक मुझे धोखे में क्यों रखा है? ये सब करने में उसका क्या मतलब था? ना इतना लंबा चौड़ा जाल बुनने की उसे क्या ज़रूरत थी? क्या इस तरह धोखा देना शरीफ आदमी का काम है? परंतु ज्यों ही केदार के शुरू से लेकर आज तक के बर्ताव का उसे ख्याल आता, वो केदार पर लगा इल्ज़ामों के लिए पश्चाताप करने लगती। साथ ही उसे ख्याल आता, केदार का हाथ मुझ पर ना होता तो आज मेरी क्या दशा होती, मैं कैसे लड़की की शादी करती, घर चलाती, किस तरह ये कर्ज की बोझिल गठरी मेरे सर से उतरती हैं। सारे सोच विचारों गमों के अंधेरों अंधकारों में गुम हो जाती जब उसे पति का ख्याल आता। उसके दिल में टीसें उठने लगती जब वो सोचती, यदि सरदार जी ने सब कुछ सच कहा तो उसका मतलब साफ है, मेरा पति जो उस दिन सरदार के पास बेटी की शादी के लिए सहायता मांगने गया था है, अचानक नौकरी छूट जाने पर अवश्य कहीं चला गया होगा ना, परंतु किधर? और यदि दुखी होकर कुछ कर बैठा हो तो? कई बार वो अशुभ बातें भी तो क्या करता था, ना जाने। यहाँ पहुंचकर माया का सब्र, उसका धैर्य और हौसला सब कुछ समाप्त हो जाता और वो बिस्तर पर औंधी गिरकर रोने लगती। इस तरह रोते कलपते और चिंता की गहराइयों में भटकते हुए उसने रात के चार पहर गुजार दिए। सबसे बड़ी मुसीबत ये थी कि वो अपने दिल का गुबार किसी के सामने निकाल भी नहीं सकती थी। किसी को कहे तो क्या कहे, पूछे तो क्या पूछे। सुबह हुई। माया की आज उठने बैठने की शक्ति जवाब दे गई थी। उसके सभी अंग शिथिल हो गए, जैसे उनमें जान ही ना हो। माया बिल्कुल पत्थर बनी पड़ी थी। उसके भीतर ना कोई सोच थी ना कोई विचार। उसे लग रहा था जैसे इस दुनिया में उसका कुछ भी शेष ना रहा हो। घर का काम काज जो भी थोड़ा बहुत हो सका विद्या ने किया। विद्या ने कई बार माँ को उठाने की कोशिश की, परंतु हर बार उसने बीमारी का बहाना करके और काम काज थोड़ा बहुत समझा कर बाहर भेज दिया। उधर छोटा मुन्ना तंग कर रहा था। माया ने गुस्से में आकर उसे इतना पीटा कि यदि विद्या उसे उठाकर बाहर ना ले जाती तो पता नहीं बेचारे की कितनी शामत आती।
अभी नौ भी नहीं बजे थे कि वही कल वाला मुंशी फिर आ धमका। माया के लिए अब कचहरी जाने के सिवा कोई चारा नहीं था। उसने किसी तरह स्वयं को इस काम के लिए तैयार किया और बसंत को साथ ले तांगे में बैठ कचहरी जा पहुंची। वहां जाकर उसने रहननामा तस्दीक करवाया और वहीं पर रकम वसूल करवा कर वापस घर लौटी। उसके मन की हालत कहने सुनने से परे थी। मानसिक उलझन की हालत में वक्त गुजारना मुश्किल था। इंसान बड़े से बड़ा सदमा सहन कर सकता है, परंतु ये उलझन की हालत ऐसी नामुराद होती है कि व्यक्ति का जीना दूभर कर देती है। इस वक्त माया की उलझन को सुलझाने वाला यदि कोई था तो उसके ख्याल से केदार ही था। परंतु केदार को कहाँ ढूंढा जाए, वो तो कल से ही लापता था। ससुराल जाकर पहली बार वीणा को एक नए जीवन का आभास हुआ। सारा घर खुशी के कह कहो से गूंज रहा था। वीणा जैसी चंद्रमुखी दुल्हन को देखकर कौन था जो दंग न रह जाता। देवरानी और जेठानियाँ और सासों से भरा घर मानो सिर्फ बहू की खिदमत के लिए ही बनाया गया था। उसे हंसने हंसाने और खिलाने पिलाने के प्रयत्न किए गए, परंतु वीणा थी ना तो उसके होठों पर मुस्कुराहट आ सकी और ना उसके हलक से कुछ उतर सका। लड़कियों ने ख्याल किया ऐसे नखरे अक्सर नई नवेली दुल्हनों का रिवाज है, परंतु उनका ख्याल था कि एक दो दिन में अपने आप ठीक हो जाएगी। परंतु उनकी मुराद पूरी ना हुई, ना ही उसकी नाज नाज बरदारियों से कुछ हो सका। वीणा के चेहरे की वह गुलाब जैसी लालिमा सरसों के फूल जैसा रंग पकड़ती जा रही थी। ज्यों ज्यों लड़कियां उसके साथ हंसने खेलने मजाक मस्खरी करने की कोशिश करती, त्यों त्यों वीणा का मन खिंचलाहट से भर उठता। वीणा का पति एक व्यापारी और खाते पीते घर का नौजवान था, परंतु एक युवा हृदय में सुहाग रात को दुल्हन को देखने की जो उत्सुकता होती है वो ब्रजलाल में आम आदमी से कहीं ज़्यादा थी। उसके रिश्तेदारों की लड़की चन्नो जिस तरह ब्रजलाल के बारे में कहती सुनती रहती थी, उसी तरह ब्रजलाल के पास भी वीणा के सौंदर्य और उसके मधुर स्वभाव की तारीफों के पुल बांधा करती थी। ब्रजलाल बहुत बेसब्री से उस भाग्यशाली पल का इंतज़ार करता रहा था जब वो दुल्हन के चेहरे से घूंघट उठाएगा। आखिर भाग्यशाली कहें या भागा, वो समय भी आ पहुंचा। संयोग से सुहाग कक्ष को सजाने का प्रबंध किया उसी चन्नो ने, जिसने दोनों अनदेखी आत्माओं को समय से पहले ही एक दूसरे के बहुत करीब ला दिया था। दूल्हे ने सुहाग कक्ष में प्रवेश किया। फेरों के समय और उसके बाद की रस्मों के समय वीणा के केवल हाथ ही खुले थे। गोरे हाथों पर लाल मेहंदी देख उसका दिल खुशी से झूम उठा। अपने भाग्य को सराहते हुए वो बराबर सोच रहा था कि इस शहर में ऐसी सुंदर पत्नी और किसकी होगी।
घूंघट हटाकर जब उसने पहली बार वीणा के चेहरे पर नज़र डाली तो वो कांप उठा। जिस स्वर्ग पुष्प को देखने के लिए उसकी आंखें तरस रही थी, वही पुष्प इस समय उसके सामने मौजूद था, परंतु शाखा से टूटा हुआ, मुरझाई पंखुड़ियों वाला। वीणा का चेहरा किसी गहरे विषाद की तस्वीर बना हुआ था। वीणा भी पति को देखने के लिए कम उतावली नहीं थी। चन्नों की दिन प्रतिदिन इस विषय में की गई बातें उसके दिल में रोज़ नए से नए उत्साह मिलने की उत्कंठा जगा रही थी। प्राप्त होने वाले देवता के नित्य नए रूप को वीणा अपने मन मंदिर में सजाती रही। बचपन और यौवन के स्वर्गिक मिलन की मंजिल पर पहुंचने से पहले ही वीणा की सभी आकांक्षाएं किसी अनिष्ट के खूनी जबड़ों के नीचे मसली जा चुकी थी। वीणा सचमुच वो वीणा थी जिसके तार झंकृत होने से पहले ही टूट चुके हों। पति ने घूंघट उठाया। उसका ख्याल था कि वीणा, जैसे उसने अक्सर सुना था, अपने संकोच और शर्मीलेपन से उसके दिल का सारा चैन लूट लेगी। परंतु वीणा टस से मस ना हुई, जैसे उसमें हरकत नाम की कोई चीज़ हो ही नहीं। यारों दोस्तों की महफिलों में ब्रजलाल इस प्रथम मिलन के बारे में बहुत कुछ सीख चुका था। उसे बताया गया था कि वो मिलन मिलन ही नहीं जो इनकार की चाशनी में लिपटा ना हो। परंतु यहाँ उसने जो कुछ देखा वो उसकी फिलॉसफी के बिल्कुल विपरीत था। एक अमीर घर का लड़का जिसने जवानी के प्रारंभिक दिन यार दोस्तों की महफिल में गुजारे थे, जिसकी नज़रों में माशूक का ही दूसरा नाम पत्नी हो और जो शादी को भोग विलास के सामाजिक लाइसेंस से ज़्यादा कुछ भी ना समझता हो, उसके दिल पर इस पहली नज़र का क्या प्रभाव पड़ा होगा, इस बात का जवाब देना मुश्किल है। तो भी इतना ज़रूर कहना पड़ेगा कि ब्रजलाल की लगभग आधी मिलन उत्सुकता शिथिल पड़ गई। वो पलंग पर बैठ गया। फिर उसने धीरे धीरे अपना हाथ वीणा के कंधे पर रख दिया, पर वीणा उसी तरह अचल थी। वो पलकें भी नहीं झपक रही थी। वीणा, पति ने उसकी चूड़े वाली बाह पकड़कर कहा, इतनी परेशान क्यों हो, इधर देखो। वीणा को जैसे कोई भूली बिसरी बात याद आ गई हो, जैसे उसे याद ही नहीं रहा हो कि वो किस अवस्था में, किस जगह और किसके साथ बैठी हुई है। कठपुतली की भांति उसने पति की ओर ताका। मैंने शायद तुम्हें आराम नहीं करने दिया, पति ने उसकी मोटी आंखों में निराशा देखकर कहा। नहीं, वीणा ने जैसे गहरी नींद से जगकर कहा। तुम्हें मेरा आना अच्छा नहीं लगा? हाँ। वीणा ने सिर्फ हाँ में सर हिलाया, मुंह से कुछ नहीं बोली, जिसके दोनों अर्थ निकाले जा सकते थे। मैं चला जाऊं? नहीं। बैठा रहूं? हाँ। तुम्हें नींद तो नहीं आ रही? नहीं। तुम्हें मालूम है तुम मेरी पत्नी हो? हाँ।
बृजलाल इस एक अक्षर वाले हाँ ना के उत्तर से तंग आ गया। अपनी कल्पना द्वारा उसने पत्नी का जो व्यवहार सोच रखा था, उसका उसे वहाँ नामो निशान भी नज़र नहीं आया। उसकी निराशा बढ़ती जा रही थी। वो पत्नी को हंसते, चहकते, मस्खरी करते देखना चाहता था। उसके मुंह से हम्म मत छेड़िए ना आदि शब्द सुनना चाहता था, परंतु उसने देखा इनमें से कोई भी शब्द वीणा के पास नहीं था। वो निराश होकर ये कहते हुए उठ खड़ा हुआ, अच्छा मैं जाता हूँ। और उसका ख्याल था कि वीणा झटपट उसकी बाजू पकड़ लेगी, पर उसकी आकांक्षा का कोई भी अंश पूरा ना हुआ। दरवाजे के पास जाकर उसने एक बार फिर पीछे मुड़कर देखा और पूछा, जाऊँ? नहीं। वीणा ने उसकी तरफ देखकर सिर्फ इतना ही कहा। बृजलाल के पुरुषत्व ने उसे ललकारा। यहाँ और देर तक रुकना उसे अपना तौहीन लगा। चले जाने के विचार से उसने दरवाजे की कुंडी खोली तो पता चला दरवाज़ा तो बाहर से बंद है। वो फिर पीछे लौटा। इस बार उसके चेहरे पर कुछ कुछ क्रोध की झलक थी। वो फिर कुछ ना बोला। बेशक कमरे में लगा क्लॉक उसे बार बार घंटे घंटे भर बाद सुहाग की याद दिलाता रहा, परंतु बृजलाल खामोश था और इसी खामोशी को घंटे घंटे भर बाद भंग करते हुए क्लॉक ने सारी रात गुजार दी। वीणा को पता ही नहीं चला कि कब उसे नींद आ गई थी और जब उसकी नींद खुली तो दिन चढ़ चुका था और कमरे में वो अकेली थी। इसके बाद वीणा को और तीन दिन तीन रातें इस घर में गुजारनी पड़ी। उसे ऐसा लगा मानो ये तीन दिन तीन रातें एक युग की भांति गुजरी हों। चौथे दिन जब उसे पता चला कि आज उसे मायके जाना है तो उसका दिल, जो पहले ही उदास था, खुश होने की बजाय और उदास हो गया। आज वीणा मायके जा रही थी। जो जो वीणा का मायका नज़दीक आ रहा था, उसके हृदय की धड़कन बढ़ती जा रही थी। शादी से दो दिन पहले केदार से मुलाकात वाला दृश्य उसकी आंखों के समक्ष घूम रहा था और एक ही ख्याल दो विरोधी रूपों में उसके दिल में उठ रहा था। पहला ये कि जाते ही ईश्वर की कृपा से उसे पहले केदार की शक्ल दिखाई दे और दूसरा ये केदार से मुलाकात ही ना हो। फिर वह केदार के उस दिन के कहे वाक्यों को याद करते हुए क्रमवार मन ही मन दोहराने लगी। इन्हीं ख्यालों में दिल के उतार चढ़ाव के साथ उसने रास्ते का सफ़र समाप्त किया और अंततः रावलपिंडी स्टेशन आया। उसके बाद तांगा कई बाज़ारों से गुजरते हुए उसके घर की ओर जा रहा था। ससुराल में रहते हुए वीणा ने सोचा था कि रावलपिंडी पहुंचते ही उसकी सारी उदासी दूर हो जाएगी, उसके भीतर नई ताजगी, नई स्फूर्ति आ जाएगी। परंतु उसने देखा जो कुछ हो रहा था उसकी कल्पना के विपरीत। जैसे जैसे वो घर की ओर बढ़ती जा रही थी, उसकी उदासी उतनी ही बढ़ती जा रही थी। घोड़े की टापें मानो ज़मीन पर नहीं, उसके सीने पर पड़ रही थी। ताजगी के बजाय किसी अज्ञात सी पीड़ा ने उसके दिल को बेंधना शुरू कर दिया।
जब तांगा गली के मोड़ पर आकर रुका तो वीणा के सामने एक ही चीज़ बाकी रह गई थी, केदार। उसका दिल चाह रहा था कि अपने संबंधियों में सबसे पहले उसे केदार की शक्ल दिखाई दे। माँ के गले लगकर वीणा जी भर कर रोई। फिर बहन भाइयों को उसने जी भर कर प्यार किया और चूमा। माँ से उसने सबसे पहला सवाल अपने पिता के बारे में किया, पापा जी आए या नहीं? परंतु इसका जो जवाब उसे मिलना था उसे वो पहले ही माँ के चेहरे पर पड़ चुकी थी, और जब उसे जवाब नहीं में मिला तो उसके दिल में एक चोट सी लगी। दूसरा सवाल जो केदार के घर में कहीं ना देखकर उसके दिल में मचल रहा था और वो उसके होठों तक आकर पता नहीं क्यों लौट जाता था। वो चाहते हुए भी माँ से केदार के बारे में ना पूछ सकी। अंततः जब उसे विद्या से पता चला कि वो आया था, परंतु फिर चला गया, और जब उसके पास से संबंधियों का जमघट हटा तो उसने माँ से केदार के बारे में पूछ ही लिया। जवाब में माया ने सारा किस्सा ज्यों का त्यों सुना दिया। वीणा की नीचे की सांस नीचे और ऊपर की ऊपर ही रह गई। माया को एक नई चिंता ने आ घेरा। चार दिनों में ही वीणा का रंग पीला पड़ गया था। उसने वीणा से इसका कारण पूछना चाहा था, पर उसका हृदय इस समय दुख, चिंता और निराशा से इतना भरा हुआ था कि वो कुछ पूछने की हिम्मत बाकी नहीं रही थी। रात हुई। लेटे लेटे वीणा को पता नहीं क्या सूझा, वो माया से कहने लगी, भला बेजी, भाई साहब का कमरा तो खोलकर देखना चाहिए था ना, कहीं कोई खती ना लिखकर छोड़ गए हों। माया ने वीणा को बताया कि जाने से कुछ देर पहले ही वह को कोहमरी या कहीं हवा पानी बदलने का पक्का विचार बना चुका था, परंतु वीणा को केदार की इस बात पर शक था। उसके चले जाने की बात तो उसका दिल मान गया था, परंतु हवा पानी बदलने वाली बात बिल्कुल बनावटी सी प्रतीत हुई। वो केदार के स्वभाव से काफ़ी हद तक परिचित हो चुकी थी। वो जानती थी केदार ने अपने स्वास्थ्य की इतनी चिंता कभी नहीं की थी कि एकदम पहाड़ पर जाने को तैयार हो जाता। वो स्वयं कितनी बार केदार से स्वास्थ्य का ध्यान रखने के लिए कह चुकी थी, परंतु हर बार केदार का यही जवाब होता, मेरा स्वास्थ्य बिल्कुल ठीक है। माया तो ना ही करती रही, परंतु वीणा चाबियों का गुच्छा लेकर केदार के घर की तरफ दौड़ गई। शायद उसे पता था कि गुच्छे की एकाध चाबी केदार के ताले ताले को लग सकती है। माया इस वक्त छोटे मुन्ने को दूध पिला रही थी, जो काफ़ी देर से जिद कर रहा था। वीणा को गए काफ़ी देर हो गई तो माया भी बच्चे को सुलाकर उसके पीछे जा पहुंची। दूर से उसने देखा, दरवाज़ा खुला था। वो समझ गई कि ज़रूर कोई ना कोई चाबी लग गई होगी। भीतर जाकर उसने जो कुछ देखा, माया की टांगें कांपने लगी। वीणा के हाथ में कुछ लिखे हुए कागज़ थे और वो जोर जोर से रो रही थी। दौड़कर माया उसके पास जा पहुंची और कांपती आवाज़ में उसने पूछा, क्या बात है वीणी, खत किसके हैं?
एक भाई साहब का और एक भापा जी का। और इसके बाद उसने माया को चिट्ठियाँ पढ़कर सुनानी शुरू कर दी। पहले उसने वो खत सुनाया जो केदार जाते समय लिख कर रख गया था। उसमें लिखा था, मेरी पूज्य माता जी, सीढ़ियों में छुपकर मैंने सारी बातें सुन ली थी जो आपके और सरदार साहब के बीच हो रही थी, और उन बातों के प्रभाव से आपकी जो हालत हुई वो भी मैं जान गया था। बेशक आप मुझे धोखेबाज और फरेबी समझते होंगे, और इसमें कोई शक नहीं कि आज तक मैंने आपको बहुत सख्त धोखे में रखा है, पर मेरी आत्मा और मेरा ईश्वर जानता है कि मैंने जो कुछ भी किया है किसी बुरी नीयत से नहीं किया। मैं अभी भी इस राज को खोलना नहीं चाहता था, परंतु अब जब सरदार साहब की ज़बान से आपको बहुत कुछ पता लग चुका है तो मैं आपको अंधेरे में रख कर पाप का भागीदार नहीं बनना चाहूँगा। जिस दिन पापा जी को आपने वीणी की शादी के लिए कुछ कर्ज लेने के लिए भेजा था, उस दिन उससे तकरीबन एक घंटा पहले सरदार साहब ने मुझे नौकरी पर रख लिया था। यदि मुझे मालूम होता कि नौकरी का परिणाम ये निकलेगा तो मैं बेशक भूखा मर जाता, भूल कर भी ये नौकरी स्वीकार नहीं करता। पर अफसोस, मुझे तब पता चला जब पापा जी चार्ज देकर चले गए। हाँ, जाने के कुछ देर बाद उन्होंने मुझे किसी के हाथ ये ख़त भेजा जो साथ है। ख़त पढ़कर मेरे पाँव तले से ज़मीन खिसक गई। मैं बहुत दुखी हुआ। स्टेशन तक जाकर उन्हें ढूंढा, पर उनका कोई पता नहीं चला। अंततः मैंने निर्णय किया, मैं पाप का प्रायश्चित यहीं सा उनकी सारी जिम्मेदारियां अपने सर उठाकर करूंगा। उस रात वीणा और बसंत भापा जी को ढूंढते ढूंढते दुकान पर आए। मैंने वीणा से झूठ मूठ कह दिया कि भापा जी बम्बई चले गए हैं। दूसरे दिन मैं आपके पास आया तो आपको भी चालाकी से विश्वास दिला दिया कि उन्हें सरदार जी ने बम्बई भेज दिया है। मैंने भापा जी को ढूंढने में कोई कसर नहीं रखी, परंतु सब व्यर्थ। फिर जब आपने वीणी की शादी के लिए रुपए मांगे तो मैं एबटाबाद जाकर अपना मकान आठ सौ रुपये में बेच आया और आपको ये कह दिया कि सरदार जी ने दिए हैं। इसी तरह हर महीने जो तनख्वाह भापा जी की कहकर मैं आपको देता रहा था, वो भी वास्तव में मेरी अपनी तनख्वाह होती थी। ये पंद्रह सौ रुपये जो आज शाम मैंने आपके लेनदार को दिए थे, वो सरदार साहब ने बैंक में जमा करवाने के लिए मुझे दिए थे, परंतु इधर आपके सर पर कर्ज की एक नई मुसीबत देखकर मैं बर्दाश्त नहीं कर सका। परंतु इस बारे में ज़रा भी फिक्र करने की आपको नहीं ज़रूरत। मैं बहुत जल्दी ही सरदार जी का कर्ज चुका दूंगा और जो आपको एक हज़ार पर मकान गिरवी रखना पड़ा है वो भी मियाद से पहले लौटा दूंगा। मुझ में अभी इतनी सामर्थ्य है।
मैंने आज आपसे हवा पानी बदलने जाने की जो इजाज़त मांगी थी, वो निरा झूठ है। हवा पानी बदलने की मुझे कोई ज़रूरत नहीं दिखती, परंतु मुझे अपने मन की अवस्था को बदलने की सख्त ज़रूरत है। मेरा ख्याल है, यदि मैं इस, इसे बदलने में कामयाब ना हो सका तो मेरी ज़िंदगी जल्दी ख़त्म हो जाएगी। मैं जानता हूँ मेरी इस अनोखी बीमारी को जानने के लिए आप बहुत बेचैन हो रही होंगी, परंतु मैं इससे ज़्यादा आपको कुछ नहीं बता सकता था कि इसका संबंध किसी की यादों से है। उस याद को भुलाने के लिए मैं यहाँ से जा रहा हूँ। ईश्वर दया करे कि मैं इस याद को भुलाने में सफल हो सकूँ और एक बार फिर अपनी धर्म माँ के पवित्र चरणों की वंदना कर सकूँ। खर्च आदि के लिए आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं, परमात्मा आप सभी को सलामत रखें। जाने से पहले एक बार वीणी से मिलने की इच्छा थी, परंतु आपका केदार। ये खत पढ़ने के बाद वीणा ने वो पन्ना लाल वाला खत भी माया को पढ़कर सुनाया। इस हालत में माँ बेटी पता नहीं कितनी देर तक बुत बनी नहीं। वीणा के दिमाग में इस वक्त केदार के खत का ये अंतिम वाक्य गूंज रहे थे, एक बार वीणी को देखने, परमात्मा करे मैं इस याद को, इस याद के रहस्य को शायद वीणा के सिवाय कोई नहीं समझ सकता था। आंसुओं को पड़ोसियों से छुपाने की कोशिश करते हुए दोनों माँ बेटी घर लौट आईं। नदी की लहरें उठती हैं और उठकर मिट जाती हैं, उनका कोई नामो निशान बाकी नहीं रहता। पर जिन किनारों को ये लहरें गला कर गिरा जाती हैं, वे दोबारा किस्मत से ही खड़े हो पाते हैं। केदार की जीवन रूपी नदी में ऐसी असंख्य लहरें उठी और उठकर मिट गईं और निशान के तौर पर केदार के दिल के किनारों पर जो दरारें पड़ी थीं, उन्हें भरने के लिए केदार ने अपना नया सफ़र शुरू किया। परंतु क्या वो इस लक्ष्य में सफल हो सका? वो रावलपिंडी छोड़कर ज्यों-ज्यों दूर चला जा रहा था, उसकी वो याद दुगनी चौगनी होकर जीवन रूपी नदी के तटों को गलाती जा रही थी। परंतु स्वाभाविक रूप से ज़िद्दी होने के कारण केदार ने हार नहीं मानी। रावलपिंडी से चलकर जब वो अमृतसर पहुंचा तो उसने सोचा कि जब तक वह बेरोजगार रहेगा उसकी मानसिक दशा खराब होती जाएगी। उसे अपना यदि कोई इलाज नज़र आता था तो यही कि वो स्वयं को काम में व्यस्त रखे। यदि वो किसी की याद को नहीं भूल सकता तो कम से कम स्वयं को तो भूल सकेगा। वो सोचने लगा, कौन सा उपाय है जिससे मैं स्वयं को इन यादों से मुक्त कर सकूं? इसके अतिरिक्त केदार जिन जिम्मेदारियों की गठरी सर पर लादे चला था, उसकी भी उसे कम चिंता नहीं थी। उसे ज़्यादा से ज़्यादा रुपया कमाने की आवश्यकता थी और अंततः उसने घड़ीसाज की दुकान पर नौकरी कर ली। उसने स्वयं को काम में इतना व्यस्त कर लिया कि पुरानी यादों की हद ही समाप्त कर दी। मालिक के मना करने पर भी वो दिन रात काम में जुटा रहता। खाने पीने की तो उसे बिल्कुल सुध नहीं थी। उसकी आय में से यदि कोई खर्च होता तो कम दाम की सिगरेटों पर या दूध रहित चाय पर।
परंतु इतने से भी उसके दिल को तसल्ली नहीं हो सकी। उसे अभी भी अपनी आय कम लगती थी। इसके फलस्वरूप उसने मालिक के काम में कभी कभारी बेईमानी शुरू कर दी। मालिक की नज़रें बचाकर वो कई घड़ियों की मरम्मत के आधे पैसे स्वयं ही मार लेता था। परंतु जब इससे भी पूरा पड़ता जान नहीं पड़ा तो छः महीनों के बाद नौकरी छोड़कर उसने अपनी दुकान खोल ली। छः महीनों में ही वो अपने काम में काफ़ी ख्याति प्राप्त कर चुका था, जिस कारण उसके पास काम का भाव नहीं रहा। निकम्मी से निकम्मी घड़ी की वह ऐसे सुचारू तरीके से मरम्मत करता कि हर देखने वाला कहता, भाई कमाल कर दिया इसने। और होते होते लोगों ने इसका नाम ही कमाल रख दिया। अच्छे से अच्छे घड़ी साज भी उसकी काबिलियत का लोहा मानने लगे थे। अपनी दुकान खोल लेने के बाद उसका काम खूब चमका था। उसकी आय दिन ब दिन बढ़ती जा रही थी। समय पाकर लोग उसके चाल चलन पर शक करने लगे। कंजूस और लालची तो उसे हर कोई समझता था, परंतु ज़्यादातर लोगों का ध्यान था कि उसे कोई भारी ऐब भी है और इसके सबूत के लिए उनकी दलील भी वज़नदार थी। जो व्यक्ति रोज़ पाँच सात रुपये कमाता हो, परंतु हालत ऐसी हो कि उसके कपड़े फटे हों और स्वादिष्ट खाना खाते तो उसे किसी ने कभी देखा ही ना हो, तो उसके बारे में ऐसे संदेह उठना स्वाभाविक बात थी। शरीर उसका इतना कमज़ोर था जैसे तपेदिक का रोगी हो। यदि चाय पीता तो बिना दूध की, सिगरेट पीता तो इतनी सस्ती कि जो एक आने में कम से कम दस तो ज़रूर मिलती हों। इस पर मेहनत इतनी कि दिन छोड़कर रात को भी काम हाथ से नहीं छोड़ता था। परंतु केदार ने कभी किसी नुक्ताचीनी की तरफ ध्यान ही नहीं दिया। बस सलामत रहे उसकी चाय की केतली और सिगरेट की डिबिया। किसी अन्य वस्तु से जैसे उसका कोई वास्ता ना हो। काम करते करते वो अक्सर कोई ना कोई गीत गुनगुनाता रहता और यदि किसी से बातचीत करता तो अकारण ही ज़ोर से कहकहा लगाकर हंसता। उसकी हंसी बहुत ही रूखी, बनावटी और डरावनी सी होती। उसकी दुकान के पीछे एक छोटी सी कोठरी थी और यही उसका निवास स्थान था। इसके एक कोने में कोयले का छोटा सा ढेर था। दिन में वो कितनी बार चाय पीता और कितने सिगरेट, इसकी गिनती शायद उसने कभी नहीं की थी। दुकान की सफाई की तरफ भी वो कम ही ध्यान देता था, इसलिए उसकी हर चीज़ बेतरतीब और धूल मिट्टी से सनी रहती थी। सर्दियों का मौसम था, सुबह से ही बारिश हो रही थी। बौछार के डर से केदार ने दुकान के दरवाजे बंद कर रखे थे। उसके पास एक दो घड़ियाँ थीं जिनकी शीघ्र मरम्मत करनी थी। ग्राहक से आज शाम तक दे देने का इकरार था। वो जी जान से काम में जुटा था। उसके निकट ही अंगीठी पर केतली में चाय चढ़ी थी। थोड़ी थोड़ी देर बाद वो पत्थर की प्याली को भरता और पीकर फिर काम में जुट जाता। सिगरेट बराबर उसके मुंह में थी।
बारिश बंद हो गई और कड़कती धूप निकल आई, परंतु केदार को कोई होश नहीं था। वो उसी तरह दरवाज़ा बंद किए अपने काम में मगन था। एक घड़ी का काम उसने समाप्त कर लिया था और दूसरी शुरू करने से पहले उसने फिर चाय की प्याली भर ली, फिर डिबिया से सिगरेट निकाल कर सुलगाई। दरवाजे पर से धूप की तेज़ लकीर भीतर आ रही थी, जो उसके सामने से होते हुए सीधी सड़क की भांति दीवार तक चली गई थी। सिगरेट के कश लेकर केदार मुंह ऊंचा करके धुआं छोड़ रहा था और ये धुआं इस सुनहरी सड़क से मिलकर लहरें सी पैदा कर रहा था। ये लहरें कभी गोल कभी लंबे छल्लों के रूप में सड़क से होकर दरवाजे की तरफ जिधर से प्रकाश आ रहा था बाहर जा रही थी। वो देख रहा था, जैसे ही धुएं के छल्ले बाहर निकलने के लिए दरवाजे की झिर्री की ओर जाते, त्यों ही बाहर से आता हवा का झोंका उन्हें फिर पीछे की ओर ठेल देता था। वो ये देखकर सोच रहा था कि धुआं भीतर नहीं टिक सकता, क्यों ये लहरें बनकर उथल पुथल पैदा कर रहा है। और वो अपने तर्क के जवाब में स्वयं ही सोचने लगता, बेशक बेशक ये रुकने वाली चीज़ नहीं, इसे बंद दरवाजे के पीछे रोकना नामुमकिन है। इस समय केदार धीरे धीरे ये पंक्तियाँ गुनगुना रहा था। अलविदा ए काफिले वालों, मुझे अब छोड़ दो, मेरी किस्मत में लिखी थी दश्त की वीरानियाँ। पंक्तियों के समाप्त होने से पहले ही दरवाजे का पल्ला धीरे धीरे खुलना शुरू हो गया। उसने सोचा शायद हवा के झोंके से खुल गया हो, परंतु ज्यों ही उसने दरवाजे पर एक अजनबी से व्यक्ति को खड़े देखा, गीत की पंक्ति उसके होठों में ही गुम हो गई और उसके धुएं वाली फिलॉसफी भी अधूरी रह गई। मिस्टर केदार आपका ही नाम है? आगंतुक ने सवाल किया। जी हाँ, हुक्म करें। केदार ने सोचा शायद घड़ी की मरम्मत करवाने कोई ग्राहक आया है, परंतु अपना नाम सुनते ही वो सोच में पड़ गया। मेरा असली नाम बहुत कम लोग जानते हैं, अक्सर लोग मुझे कमाल कहकर बुलाते हैं। आगंतुक बड़ी बेतकल्लुफ़ी से फटाफट भीतर आ गया और आते ही उसने केदार के चरण स्पर्श किए। माफ़ कीजिए, मैंने आपको पहचाना नहीं। केदार ने खोजी निगाहों से उस दुबले पतले, लंबे और अधेड़ व्यक्ति और उसकी स्वच्छ खादी पोशाक को देखते हुए पूछा। मेरा नाम पन्ना लाल है। आगंतुक की नज़रों में प्यार, एहसानमंदी और ममता के भाव थे। अरे आप? केदार के हाथ से सिगरेट का टुकड़ा छूटकर शोकेश पर गिर पड़ा और वो हड़बड़ा कर उठते हुए उनके पावों पर गिर पड़ा। उसके मुंह से एक भी शब्द नहीं निकला। कितनी ही देर तक पन्ना लाल ने उसे सीने से लगाए रखा। दोनों की ज़बानें खामोश थीं। ज़बान का काम शायद चारों आंखों के आंसू कर रहे थे। हो मेरे, पन्ना लाल मुश्किल से इतना ही कह सका था। उसने कई बार केदार को सीने से लगाया, कई बार हटाया। आप आ गए, शुक्र है परमात्मा का। केदार ने ये शब्द ऐसे कहे मानो अभी भी वो पन्ना लाल को कल्पना में ही देख रहा हो, प्रत्यक्ष में नहीं।
परंतु आप इतने दुबले? पन्ना लाल ने केदार के पिचके से चेहरे और अंदर धसी आंखों की तरफ आशंका भरी नज़रों से देखते हुए पूछा। मुझे आप कहकर ना बुलाएं भापा जी, शायद आपको मालूम नहीं मैं आपका। बेशक तू मेरा पुत्र है, पुत्र से भी बढ़कर है, मेरे सर्वस्व का रक्षक। पन्ना लाल ने ये कहकर उसका वाक्य पूरा कर दिया। परंतु क्या तूने पुत्रों वाला काम किया है केदार? स्वयं पर लगे दोषारोपण का जवाब न देकर केदार ने पूछा, हाँ आप कब आए? उसके साथ ही और भी असंख्य सवाल, आप कहाँ रहे, कैसे रहे, आपके साथ क्या बीती, उसके अंदर घुमड़ रहे थे। सब कुछ बताऊंगा। पन्ना लाल के होठ फड़क रहे थे, उसके मुंह से आवाज़ नहीं निकल रही थी। पहले बता तूने ये ये अपना क्या हाल बना रखा है? ये ये उस पाप का प्रायश्चित है भापा जी। किस पाप का? जो मैंने किया था, आपका रोजगार छीनकर आपको मौत के मुंह में धकेलने का। वो तो कोई पाप नहीं था, ना ही ये उसका प्रायश्चित है। परंतु हाँ, एक अन्य पाप तुझसे ज़रूर हुआ है, शायद ये उसका प्रायश्चित है। और पन्ना लाल की आंखें भर आईं। कौन सा भापा जी? केदार का दिल कांप उठा। फिर बताऊंगा, परंतु परंतु आप कहाँ से आ रहे हैं अभी? बात काट कर केदार ने पूछा। अभी तो मैं रावलपिंडी से आ रहा हूँ। रावलपिंडी? वहाँ कब पहुँचे आप? हफ्ता भर हो गया है। परंतु इतने दिन कहाँ गुजारे आपने? बड़ी लंबी कहानी है केदार, जरा रुक कर बताऊंगा। फिलहाल सिर्फ इतना समझ लो, मैं मरने का मन बनाकर निकला था, परंतु मर ना सका। कुछ प्राणों के मोह, कुछ नन्हे बच्चों की ममता ने मुझे मरने से रोक लिया, परंतु घर की ओर भी ना लौट सकता था। घर की हालत तो मृत्यु से भी बढ़कर थी। आखिर मन की अशांति दूर करने के लिए हरिद्वार चला गया। संतों महापुरुषों की सेवा टहल में जीवन गुजारने का निश्चय किया। इसमें कोई संदेह नहीं कि कई पहुँचे हुए महापुरुषों की संगति से मन की अशांति तो किसी हद तक दूर हो गई, परंतु घर का मोह मेरा पीछा ना छोड़ सका। साधु बनकर बहुत जप तप किया, कठिन से कठिन साधना की, परंतु मन की तार हमेशा घर में ही गूंजती थी। अंततः जब दो साल की साधना के बाद भी मैं मोह के जाल को न छूट सका, थक हार कर घर की ओर रुख किया। मेरा ख्याल था घर बार सब मट्टी में मिल चुका होगा और बाल बच्चे रोटी को तरसते हुए अब तक मौत के मुंह में जा चुके होंगे।
फिर भी एक बार भले ही घर की ढह चुकी दीवारों को ही सही, देखने के लिए मन सदा बेचैन रहता था। अंततः मैंने मन में निर्णय किया कि यदि सचमुच घर की दशा वही हो चुकी हो जो मेरा दिल कह रहा है, तो भी मैं एक बार जाऊंगा ज़रूर, और इसके बाद इस जीवन को सदा के लिए समाप्त कर दूंगा। परंतु घर जाकर जो कुछ देखा सुना उसने मुझे आश्चर्यचकित कर दिया। मुझे नहीं मालूम था मेरे पीठ फेरते ही ईश्वर ने मेरे घर एक देवता भेज दिया था, जिसके बलिदानों ने। बस भापा जी, ख़त्म कीजिए इन बातों को। संतान यदि माता पिता के लिए कुछ करे तो आप उसे कुर्बानी कहेंगे। ठीक है बेटा, पर शायद अच्छी से अच्छी संतान भी इतना नहीं कर सकती। नहीं कर सकती। ऐसी बातें करके आप मुझे शर्मिंदा ना करें भापा जी। पहले ये बताइए, घर में सब कुशल तो है? हाँ, कुशल ही समझो। समझो? समझो से क्या मतलब है भापा जी? बाद में बताऊंगा, पहले अपनी बेटी का संदेशा तो सुन लो। जी, पहली गाड़ी से तुझे मेरे साथ रावलपिंडी चलना पड़ेगा, यही है उसका संदेशा। केदार, तूने हद कर दी, आज तक उस बेचारी को अपना पता तक नहीं दिया। हालांकि तुम कई बार पैसे भेजते रहे हो, परंतु सिर्फ अमृतसर की मुहर से बेचारी को क्या पता चलता। मैंने जानबूझकर स्वयं को छुपा रखा था भापा जी। केदार का हृदय किसी और का कुशल समाचार सुनने को तड़प रहा था, जिसका पन्नालाल ने अभी तक जिक्र भी नहीं किया था। कई बार केदार की ज़बान पर वीणा का नाम आते आते रुक गया। परंतु मैं तो शायद अभी नहीं जा सकूंगा भापा जी, केदार ने ठंडी सांस लेकर कहा। क्यों? पन्नालाल ने यह अजीब सा सवाल सुनकर आश्चर्य व्यक्त किया। अभी अभी मेरा फ़र्ज पूरा नहीं हुआ। अभी तेरा फ़र्ज पूरा नहीं हो सका, जबकि हजार की जगह तू तेरह सौ रुपये भेज चुका है। वो मकान हम कब का छुड़वा चुके हैं, अब तुझे मेरे साथ ज़रूर चलना होगा। परंतु सरदार जी के पंद्रह सौ में से अभी चार सौ रुपये बाकी हैं। सरदार जी तुझे माफ़ कर चुके हैं, उन्होंने मुझे काम पर रख लिया है, परंतु रकम के अतिरिक्त मुझे अभी भी उनका कर्जा चुकाना है। वो क्या? उनके काम में बेईमानी करके मैंने कुछ रुपए बचाए थे। कोई हर्ज नहीं बेटा, मैं जानता हूँ ये सब तूने उपकार करने के लिए किया था। उस रकम को मैं चुका दूंगा, और सरदार जी तो तुम पे बहुत प्रसन्न है, उनकी बहुत ख्वाहिश है तुझे अपने पास रखने की।
पहले की बात ही आपको निकाल कर? नहीं नहीं, हम दोनों उनके पार्टनर बनकर रहेंगे। वो पेशावर में अपनी ब्रांच खोलना चाहते हैं। केदार दुविधा में पड़ गया, बल्कि पन्ना लाल के साथ जाने के लिए कुछ हद तक रजामंद भी हो गया। और इसके साथ ही उसे पन्ना लाल की कही हुई बात, पाप और प्रायश्चित वाली बात भी याद हो आई। उसने पूछा, और आप कहने जा रहे थे मुझसे और कौन सा पाप हो गया था? देखते ही देखते पन्ना लाल का चेहरा गंभीर हो गया। उसकी आंखों में गम की परछाइयाँ उतर आईं। कितनी ही देर तो बोला ही नहीं गया। फिर माथे को हाथ में पकड़कर बोला, केदार, तूने वो सब किया है जो इस दुनिया में असंभव है। मेरे परिवार को भूख और मुसीबतों से बचाया, तो ये तूने? पन्ना लाल का गला भर आया, उसे हिचकी आ गई। ये देखकर केदार का दिल धड़कने लगा। उसने पन्ना लाल का कंधा हिलाते हुए पूछा, बताइए बाबा जी, क्या क्या किया मैंने? बताइए बाबा जी, फिर कौन सा पाप हुआ मुझसे? भगवान के वास्ते जल्दी बताइए। केदार, तूने बेचारी वीणा की जान ले ली। वीणा? वीणा, उसकी मृत्यु हो चुकी है पापा जी। केदार के अंगों में मुर्दनी छा गई। उसकी आंखें बंद हो गईं और कुछ देर बाद जब खुली तो उसने देखा पन्ना लाल आंखें पहुंच रहा था। कितनी ही देर केदार कुछ बोल ना सका। उसकी आंखों के समक्ष अंधेरा छा गया। उसे क्या हो गया? ये सवाल केदार के भीतर से एक बार नहीं बार बार उठा, परंतु वो पन्नालाल से पूछ नहीं सका। शायद उसके अंतर्मन ही उसे सवाल का जवाब दे रहा था। जालिम, स्वयं ही उसे मारकर पूछते हो। उसके पूछे बिना ही पन्नालाल ने बताना शुरू किया, मेरे पहुंचने से दो सप्ताह पहले ही उसकी मृत्यु हो चुकी थी। मृत्यु से पहले बेहोशी में जो बातें उसके मुंह से निकली थी, उन्होंने तुम्हारी बेजी का दिल टुकड़े टुकड़े कर दिया। जिस दिन से वीणा गुजरी है, बेजी के मुंह से हर दम यही निकलता रहता है, हाय, यदि मुझे पता होता तो मैं वीणी को केदार से ब्याह देती। केदार की ज़बान में बोलने की शक्ति नहीं रही थी। उसकी आंखें खुली थीं, परंतु वो शायद कुछ भी देख नहीं पा रही थी। उसके होठ, जीभ, तालू सब कुछ जैसे पत्थर हो चुके थे। काफ़ी देर तक दुकान में एक खामोशी छाई रही, जैसे कहने सुनने के लिए कुछ शेष ना रहा हो।
होने पर किसी का ज़ोर नहीं बेटा, पन्ना लाल ने अंततः इस खामोशी को भंग करते हुए कहा। चलकर अपनी बेजी को दिलासा दो, वो मरनासन हो रही है। केदार उसी तरह बुत बना बैठा रहा। बेटा, मैं जानता हूँ तुम्हारे दिल की हालत को। गजब की सहन शक्ति दिखाई भी तुमने। यदि तुम एक बार भी बता देते कि वीणी के लिए, या वीणी ही माँ के पास इस राज को खोल देती, परंतु होनी अटल है। केदार खामोश और अटल था। ना उसके होठ हिले, ना आंखों की पलकें झपकी, मानो पत्थर हो। जानते हो, पन्ना लाल बोलता गया, वीणी की माँ तुम्हें बुलाने के लिए इतनी उतावली क्यों है? अब तक केदार का हृदय पहली चोट की पीड़ा को सहकर कुछ चैतन्य हो गया था। उसकी पुतलियाँ कुछ फड़की और उसने मार्मिक दृष्टि से पन्ना लाल की ओर देखा। वो विद्या को तुमसे ब्याह कर सही मायनों में तुझे अपना पुत्र बनाना चाहती है। विद्या भी अब बड़ी हो गई है। वीणी से यूं तो दो साल छोटी है, परंतु कद काठी की दृष्टि में उससे बड़ी लगती है। पन्नालाल की बात सुनकर केदार ने कहा भरी और थोड़ी देर बाद बोला, भापा जी, वीणी चली गई, मेरा तो सब कुछ चला गया। इस बारे में फिर कभी भी मुझसे कुछ मत कहिएगा भापा जी। मैं मैं <laughs> अब बोलने के बजाय केदार जोर जोर से कह कहा मारकर हंस पड़ा। परंतु पन्नालाल देख रहा था कि हंसी कैसी है। आग की लपटों को जैसे कोई घास की गठरी के नीचे छुपाना चाहता हो। नहीं केदार, अधिकार पूर्ण हट से पन्नालाल बोला, तुझे मानना ही पड़ेगा। मैं ना, मेरा ना सही, पर जिसे तूने माँ कहा था उसकी आकांक्षा को तुम ठुकरा दोगे? इसकी मैं तुमसे कभी आशा नहीं कर सकता। अपनी धर्म माता के लिए मैं सब कुछ करने को तैयार हूँ, परंतु भापा जी, शायद उन्हें नहीं मालूम कि केदार कब का ख़त्म हो चुका है। क्या वो केदार की लाश को इस काम में इस्तेमाल करना चाहती हैं? असंभव है बापा जी, बिल्कुल असंभव। केदार, घर तो चल अच्छा एक बार, जैसा तू कहेगा वैसा ही होगा। पापा जी, यदि इस चोट को बर्दाश्त कर सका तो तुझे जाना ही पड़ेगा। पापा जी, क्या आप मेरी मृत्यु चाहते हैं? नहीं बरखुरदार, मैं तुम्हारी ज़िंदगी चाहता हूँ। तो फिर मेरा कहना माने, मुझे अभी मत ले चले। वहाँ जाकर मेरे हृदय के जख्म फिर हरे हो जाएंगे। ये समझते हुए भी कि यदि आप मुझे ले जाना चाहते हैं तो मैं तैयार हूँ। चलिए, अभी चलिए।
केदार की इन बातों में पन्ना लाल को इतनी सच्चाई नज़र आई कि फिर इस विषय में उसकी ज़बान से एक शब्द भी नहीं निकला और वो मन मार कर रह गया। अंततः पन्ना लाल को केदार की बात माननी पड़ी। रात केदार के पास गुजर कर, गुजार कर अगले दिन पन्ना लाल रावलपिंडी लौट गया। जाने से पहले पन्ना लाल ने उसे बार बार जो चेतावनी दी वो थी कि उसके स्वास्थ्य के बारे में, और उसकी ये ताकीदें तथा चेतावनियाँ तब तक जारी रहीं जब तक गाड़ी ने विसल नहीं दी। उत्तर में केदार ने हर बार उसे यही विश्वास दिलाने की कोशिश की कि आगे से वो अपने स्वास्थ्य का पूरा ध्यान रखेगा। गाड़ी जब चलने लगी तो केदार ने जेब से एक पोटली निकाल कर पन्ना लाल के हाथ में देते हुए कहा, ये रकम सरदार जी को दे दीजिएगा, इस महीने मैं ज़्यादा नहीं कर सका, नज़र की कमज़ोरी के कारण अब ज़्यादा काम नहीं होता मुझसे। पन्ना लाल ने पोटली खोलकर देखी, कुछ नोट और रेजगारी थी। उसने पोटली बांधकर ज्यों की त्यों केदार को लौटाते हुए कहा, मैं तुम्हें विश्वास दिलाता हूँ कि उन्होंने तुम्हारी बाकी रकम माफ़ कर दी है, तो तो फिर बेजी को दे दीजिएगा, केदार ने जोर देकर कहा। इसके बाद दोनों में काफ़ी खींचातानी होती रही, परंतु अंततः जीत केदार की हुई। जब नीचे उतरकर उसने पोटली चलती गाड़ी की खिड़की से भीतर फेंक दी। पन्नालाल को गाड़ी पर चढ़ाकर जब केदार वापस आया था तो भीतर आकर उसने दरवाज़ा का होड़ा लगाया, फिर चारपाई पर जा गिरा। उसने दुकान नहीं खोली, ना ही चारपाई से उठा, शायद उठ नहीं सका। सारा दिन वो कोठरी में अपने मैले बिस्तर पर पड़ा रहा। चारपाई के पास अंगीठी जलती रही, उस पर वही उसकी चिर संगीनी केतली चढ़ी रही, जिसमें से घंटे घंटे आधे घंटे बाद काले कहवे की प्याली भर कर पी लेता और सिगरेट का धुआं छोड़ते हुए इन पंक्तियों को गाता जाता। अलविदा ए काफिले वालों, मुझे अब छोड़ दो, मेरी किस्मत में लिखी थी दश्त की वीरानियाँ। उसकी प्राण शक्ति आज घटती जा रही थी और इसके साथ ही उसके गाने की आवाज़ भी धीमी होती जा रही थी। लेटे लेटे वो अचानक उठ बैठा, जैसे उसे कोई ज़रूरी काम याद आ गया हो। उसने जेब टटोली, बिल्कुल खाली थी। फिर इधर उधर इस तरह झांकने लगा जैसे डूबता आदमी सहारे के लिए किसी चीज़ की तलाश करता है, परंतु निराशा के सिवाय उसे कुछ नहीं मिलता। उसे अपने पड़ोसी उस सिख दुकानदार का ख्याल आया जो अक्सर वक्त बेवक्त दो पल उसके पास आकर बैठा करता था और उसके रहस्यमय जीवन के बारे में कई तरह की बातें पूछा करता था। वो जोर लगाकर चारपाई से उतरा, परंतु उसकी टांगें लड़खड़ा गईं। बाहर तक जाने की शक्ति न देखकर वो फिर चारपाई पर बैठ गया। कुछ देर खांसता रहा। खांसी के साथ खून तो पहले ही आया करता था, परंतु आज जैसे भीतर से खून के नाले बह रहे थे। वो थक कर लेट गया और इसी हालत में शाम हो गई।
बाहर से दरवाज़ा खटका। किसी ने उसका नाम लेकर आवाज़ दी। उसने पड़ोसी की आवाज़ पहचान ली और जवाब में कई बार कहा, होड़ा खोल कर भीतर आ जाओ। आवाज़ ज़ोर से नहीं निकल रही थी, जिस कारण उसे कई बार दोहराना पड़ा। आखिर दरवाज़ा खुला और उसका पड़ोसी भीतर आया। मैं तुम्हें ही याद कर रहा था, उसने पड़ोसी की तरफ देखकर कहा। कभी कभी ईश्वर पुकार सुन लेता है। इसके बाद केदार ने पड़ोसी से विनय भरे स्वर में कहा, एक टेलीग्राम करना था, यदि तुम्हें कष्ट ना हो तो। पड़ोसी ने फटाफट पता नोट किया और डाकघर जाकर टेलीग्राम, एक्सप्रेस टेलीग्राम कराया। डाकघर दूर नहीं था। इसके बाद केदार ने उसे शुरू से लेकर अंत तक अपनी जीवन गाथा सुनानी शुरू कर दी, जिसे उसका पड़ोसी बड़े ध्यान से सुनता रहा। और जब ये गाथा समाप्त हुई तो रात आधी से ज़्यादा गुजर गई थी। उसका पड़ोसी उसे राज की रात अकेला नहीं छोड़ना चाहता था, क्योंकि वो देख रहा था कि मरीज़ अब कुछ देर का मेहमान है। परंतु केदार, उसने उसे ज़बरदस्ती घर भेज दिया था। वो जानता था कि उसके घर वाले प्रतीक्षा कर रहे होंगे और इस वक्त शायद वो अकेला रहना चाहता था। पड़ोसी चला गया। केदार ने केतली से कहवे के कुछ अंतिम घूंट उंडेल कर पिए, फिर सिरहाने के नीचे से डिब्बिया निकाली, जिसमें एक ही सिगरेट बची थी। सिगरेट ख़त्म करके वो थोड़ी देर लेटा रहा। इस समय वो बड़ी मुश्किल से सांस ले पा रहा था। थोड़ी देर बाद उसने फिर केतली की ओर हाथ बढ़ाया, परंतु वो ठंडी और खाली थी। वहाँ से हाथ खींचकर उसने तकिए के नीचे से टटोल कर सिगरेट की डिब्बिया निकाली, वो भी खाली थी। केदार की सांसें धीमी धीमी होती जा रही थी। सीने का चढ़ाव उतार बार बार बढ़ता और गिरता जा रहा था। इस समय उसे खून की उल्टी हुई और उसके बाद केदार निर्जीव हो गया। उसका सर एक तरफ लटक गया। सुबह होने तक केदार की दुकान लोगों से भरी पड़ी थी। उसके उसी सिख पड़ोसी ने दोपहर तक उसकी अर्थी रोक कर रखी थी। शायद साढ़े बारह वाली गाड़ी जो रावलपिंडी से आती थी, उसमें केदार के किसी संबंधी के आने की प्रतीक्षा थी। अंततः एक बजे के लगभग एक महिला और पुरुष तांगे से उतरे और भीड़ को चीरते हुए दोनों अर्थी से लिपट गए। महिला का दर्दनाक रोदन पत्थरों को भी रुला दे रहा था। हर देखने वाले का रुमाल आंखों पर था। आखिर बड़ी मुश्किल से दोनों को अर्थी से अलग किया गया और अर्थी शमशान की ओर ले जाई गई।